Hello everyone and welcome to Mister introdent YouTube channel. आज हम लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग छोटी सी एक थ्योरी है माल्थस की, जो कि malthusian glut या फिर थ्योरी ऑफ overproduction जिसे हम लोग कहते हैं, इसके बारे में हम लोग फटाफट जानेंगे। So without wasting much time let us start with the video. देखिए, जो आपके क्लासिकल्स थे या माल्थस से पहले जो थे, जो कि सेज लॉ में बिलीव करते थे लोग, वो क्या कहते थे कि every supply creates its own demand. लेकिन माल्थस इस चीज़ को नहीं मानते थे। Malthus is considered to be the forerunner of the under consumption theory. Under consumption मतलब overproduction, दोनों बात सेम ही होती है। अंडर consumption यानी कम consumption होना या overproduction यानी ज़्यादा प्रोडक्शन होना, एक ही बात है। तो overproduction theory भी आप कह सकते हैं इसे, या अंडर consumption theory भी कह सकते हैं माल्थस की। माल्थस जो थे वो क्या कहते थे कि ये अपोज करते थे कैपिटलिज्म को, और ये लेजेस फेयर इकोनॉमी किस तरीके से काम करती है उस पर भी इनका बहुत ज़्यादा डाउट रहता था। इससे पहले सेस ने क्या बोला था, से जो थे जेबी से, उन्होंने एक लॉ दिया था, या आप कह सकते हैं जो थ्योरी ऑफ मार्केट है या लॉ ऑफ मार्केट से, सेज लॉ ऑफ मार्केट, वो क्या कहता है कि हर एक सप्लाई अपनी डिमांड खुद बनाती है। से का एक बहुत ही आप छोटा सा एग्जाम्पल समझ लीजिए। वो क्या कहते हैं कि एक सेकंड कलर चेंज कर लेता हूँ। से जो है वो एक एग्जाम्पल देते हैं दैट कि ही मान लीजिए एक कोई वर्कर है, लेबर यहाँ पर मैं डिनोट कर देता हूँ, एक कोई लेबर है जो कि किसी एक फैक्ट्री में काम करता है। अब ये जो लेबर है इसने कुछ काम करा, बदले में इसकी कुछ इनकम हुई, काम किया तो इसने कोई एक प्रोडक्ट बनाया होगा, इसने जब प्रोडक्ट बनाया तो उसके बदले में इसे वेजेस मिली जिससे इसकी इनकम हुई। अब इस इनकम को ये इस प्रोडक्ट को या फिर इस जैसे किसी प्रोडक्ट को जो कि मार्केट में अवेलेबल है उसको ख़रीदने में ही इस पैसे का इस्तेमाल करेगा, कुछ खाएगा पिएगा, कुछ ना कुछ तो वो कंजम्पशन करने के लिए इस्तेमाल करेगा। तो इससे क्या कहते हैं से कि जो भी चीज़ें प्रोड्यूस हो रही होती हैं वो कहीं ना कहीं मार्केट में अपनी डिमांड को भी लेकर आती है, क्योंकि जब उन्हें प्रोड्यूस किया जाता है तो उसके बदले में जो वेजेस या जो भी चीज़ें लेबर्स को मिलती है वो लेबर उस पैसे का इस्तेमाल उसी चीज़ को ख़रीदने में या फिर उसके जैसे ही किसी चीज़ को ख़रीदने में इस्तेमाल करते हैं। ये था जो सेज लॉ मोटा-मोटी कहता है। लेकिन माल्थस जो थे वो ऐसा नहीं मानते थे। माल्थस ने कहा कि ये सही बात नहीं है, ऐसा नहीं है कि जितना आपने कमाया उतने से ही आपने दूसरी चीज़ों की डिमांड कर ली और फिर आपने सप्लाई जितनी हुई थी मार्केट में जो भी प्रोड्यूस किया था वो सब सब बिक गया, ऐसा नहीं होता है। देखिए कैसे, ये जो क्लासिकल थिंकर्स थे thought that supply and demand are related to each other in such a way that in long run adjustment would take place between supply and demand and therefore was no possibility for overproduction or glut in the market. लेकिन ऐसा होता नहीं था। माल्थस क्या कहते हैं कि एक second, but Malthus never agreed with the Say's law of market. He denied the equality between saving and investment. यह हमेशा कहते थे कि ऐसा नहीं है कि जो भी चीज़ें आपने ये प्रोड्यूस की वो सबकी सब बिक ही जाएंगी, ऐसा कभी नहीं होता है। बल्कि ज़्यादातर क्या होता है आपके मार्केट में ग्लट रहता है। ग्लट का मतलब क्या होता है? ग्लट का मतलब होता है OVERPRODUCTION की एक सिचुएशन। OVERPRODUCTION यानी कई बार आपने जो गुड्स प्रोड्यूस करे उनकी डिमांड उतनी नहीं थी, आपने सप्लाई ज़्यादा कर दी, तो उसकी वजह से क्या होगा, OVERPRODUCTION हो गया और आपके वो गुड्स नहीं बिके। और यही जो है ये अंडर consumption या OVERPRODUCTION ही है, है जो कि नेचुरल कंडीशन रहती है। और जो आप बताते हो यानी जो सेज लॉ बताता है या जो क्लासिकल्स बताते हैं कि सेल्फ एडजस्टमेंट हो जाता है, एक इनविजिबल हैंड काम करेगा और जो चीज़ें बनाई जाएंगी सब बिक जाएंगी, ऐसा कहीं पर भी नहीं होता है। Malthus was of the opinion that the level of output at any time depended upon effective demand. He described effective demand. अब इन्होंने इफेक्टिव डिमांड का कॉन्सेप्ट दिया है। ये इफेक्टिव डिमांड को किस तरीके से डिफाइन करते हैं थोड़ा सा ये अलग है। ये इफेक्टिव डिमांड उस डिमांड को कहते हैं जो इतनी ज़्यादा हो या इतनी बड़ी हो जिससे कि एक कॉन्टिन्यूड सप्लाई या फिर एक continual supply of goods market में बनी रहे। इनका कहने का क्या मतलब है कि डिमांड जो है वो इतनी बड़ी होनी चाहिए या इतनी डिमांड होनी चाहिए कि जो हम लोग सप्लाई कर रहे हैं वो बनी रहे। अगर हमारी डिमांड गिरती है तो हमें हमारी सप्लाई भी गिरानी पड़ेगी या फिर हमारी सप्लाई भी धीरे-धीरे कम हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि आप कह रहे हो कि यार सप्लाई करते जाओ, सप्लाई करते जाओ, सप्लाई करते ही चले जाओ और डिमांड आपकी कभी ना कभी बढ़ जाएगी या डिमांड खुद ब खुद बढ़ जाएगी, ऐसा नहीं होगा। ऐसा कौन कहता है? माल्थस कहते हैं। माल्थस कहते हैं कि डिमांड कम से कम इतनी बड़ी तो होनी ही चाहिए कि वो जो सप्लाई आ रही है उसको पूरा कर सके, यानी सप्लाई कभी भी ये ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तभी हमारा जो नॉर्मल एक इक्विलिब्रियम है वो इस्टेब्लिश रहेगा। लेकिन ज़्यादातर क्या होता है कि इफ़ेक्टिव डिमांड की कमी होने की वजह से ही OVERPRODUCTION होता है। इनकी थ्योरी में इफ़ेक्टिव डिमांड बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। इफ़ेक्टिव डिमांड होता क्या है? इफ़ेक्टिव डिमांड वो डिमांड है या फिर इतनी बड़ी डिमांड है जो आपका एक कॉन्टिन्यूअल या कॉन्टिन्यूड सप्लाई ऑफ गुड्स को, अ, कह सकते हैं जो एक कॉन्टिन्यूड सप्लाई ऑफ गुड्स को इंश्योर कर सके या उसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो। ठीक, Malthus pointed out that the value of a product produced by the efforts of labor was always more than any amount of money paid as wages to worker. ये क्या कहते हैं कि जो सामान ये बनाते हैं लेबर्स, उसके बदले में जो इन्हें पैसा मिलता है वो उतना नहीं होता है जितने से वो लोग क्या उसी प्रोडक्ट को दोबारा खरीद ले। आप मान के चलो एक आदमी शू बनाता है, अगर वो दस शू बना रहा है, कोई लेबर है, तो उसको दस शू का तो पैसा पूरा नहीं मिलेगा, उसको जो वेजेस मिलेंगे उसको लगभग दो तीन शू के बराबर सौ रुपये मिलेगा अगर, तो उससे वो उतने सारे शूज़ की डिमांड तो नहीं कर पाएगा। ये बात माल्थस की सही थी। जबकि सेज ने क्या कहा था कि जितना वो लोग प्रोड्यूस करेंगे उतना ही वो लोग डिमांड भी करेंगे, मगर ये चीज़ नेचुरली पॉसिबल नहीं होती है। वेजेस जो वर्कर्स के होते हैं वो इतने लो होते हैं कि ये बहुत ज़्यादा डिमांड नहीं कर पाते गुड्स की। इसकी वजह से क्या होता है कि डिमांड की कमी हो जाती है और नेचुरली आपका overproduction हो जाता है। अब कैपिटलिस्ट जो है वो डिमांड तो कर सकते हैं ज़्यादा जूतों की या ज़्यादा गुड्स की, लेकिन वो इंटरेस्टेड ही नहीं होते हैं डिमांड करने में। वो सोचते हैं कि मैं सेविंग करूँगा, एक्यूमुलेशन ऑफ कैपिटल करूँगा और उसको अल-, अलग दूसरी किसी चीज़ में, दूसरे किसी प्रोडक्शन पर्पस में लगाऊंगा। तो इससे क्या हो जाता है कि ये लोग भी जब गुड्स की डिमांड नहीं करते हैं और जो लेबर्स है वो कर पा नहीं रहे होते हैं क्योंकि उनके पास उतना पैसा ही नहीं है, तो इससे क्या हो जाता है एक तरीके से आपका overproduction हो जाता है। अब इस overproduction को कैसे कॉम्बैट किया जाए, कैसे इससे फाइट किया जाए, उसके लिए ये माल्थस एक तरीका बताते हैं कि एक अनप्रोडक्टिव कंजम्पशन करने वाले लोग भी होने चाहिए समाज में। अनप्रोडक्टिव कंजम्पशन यानी जो खुद तो कुछ प्रोड्यूस करे ना, खुद कोई काम करे ना, मतलब प्रोडक्शन वाला काम, आम, लेकिन वो इन सारी चीज़ों की डिमांड करे, जूतों की डिमांड करे और जो भी प्रोडक्ट्स बन रहे हैं उसकी डिमांड करे। अब ऐसे लोग कौन से होंगे? ऐसे लोगों में इन्होंने इंक्लूड करा है आपका जैसे लैंडलॉर्ड है, ये कुछ काम धंधा तो करते नहीं है, कुछ प्रोड्यूस करते नहीं है, स्टेट्समैन हो गए, सोल्जर्स हो गए, जज हो गए, लॉयर, टीचर, क्लर्जी, ये आपका फिजिशियन, ये कुछ काम नहीं करते लेकिन डिमांड ऑफ गुड्स करते हैं। तो ये क्या बताते हैं माल्थस कि ऐसे लोगों का सोसाइटी में होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि यही लोग हैं जो आगे चल कर के डिमांड करेंगे और इन्हीं की वजह से इफेक्टिव डिमांड बढ़ेगी और हमारा जो है overproduction है वो होने से रुक सकता है। Malthus used the concept of effective demand to show that the economic system was not self-adjusting. एक जो सबसे इम्पोर्टेंट इन्होंने चीज़ ही इसको आप कह सकते हैं हाईलाइट किया या जिस पे इन्होंने लाइट डाली, वो थी कि कोई भी जो आपका इकोनॉमिक सिस्टम है वो कभी भी सेल्फ एडजस्टिंग नहीं है। जैसा से ने बोला, जैसा एडम स्मिथ ने इनविजिबल हैंड का कंसेप्ट दिया, उन सभी कंसेप्ट्स को माल्थस ने बिल्कुल डिस्कार्ड किया। इन्होंने कहा कभी भी सेल्फ एडजस्टिंग नहीं होगा, हमारे पास या तो ऐसे लोग होने चाहिए जो कि इन सारी गुड्स की डिमांड करें, क्योंकि नॉर्मल टाइम पे जो आपके लेबर्स हैं उनके पास इतना पैसा होता नहीं है कि वो जो बनाए उसकी डिमांड खुद से कर दे।
और जो आपके कैपिटलिस्ट है वो लोग करते नहीं है डिमांड, क्यों? क्योंकि वो पैसा बचा करके दूसरी चीज़ों में प्रोडक्शन में लगा देते हैं। तो इसलिए ये क्या कहते हैं, unless there is a large body of unproductive consumers there would be over production and glut in the market. Glut का मतलब ही क्या होता है, overproduction होता है, ठीक। Malthus believe that high wages would not solve the problem because it will increase the cost of production. एक और चीज़ है जो बाकी दूसरे लोग कहते थे कि यार वेजेस बढ़ा देंगे अगर लेबर की तो वो लोग ज़्यादा डिमांड करेंगे, ऐसा नहीं है। अगर आप डिमांड बढ़ाने के लिए लेबर्स की वेजेस बढ़ा देते हो तो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन भी बढ़ जाएगा। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ेगा तो उसकी वैल्यू फिर से बढ़ जाएगी जो आपने प्रोड्यूस किया है, तो उसको आपका फिर से डिमांड उसकी क्या हो जाएगी, कम पड़ जाएगी, क्योंकि वैल्यू ज़्यादा होगी। आप चाहे जितना भी उनका, अरे लेबर का पैसा बढ़ा रहे हो तो आप जो प्रोडक्ट बना रहे हो उसकी भी तो कीमत बढ़ जाएगी ना, उसका कॉस्ट प्रोडक्शन बढ़ गया, तो इससे कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। इन्होंने बेसिकली क्या कहा, या तो हमारे पास ऐसे फजूल के लोग होने चाहिए बहुत सारे जो कि डिमांड करते रहे और प्रोड्यूस कुछ ना करें, या फिर आपका जो जनरल है जनरली overproduction की सिचुएशन रहेगी। अब एक ये थोड़ा सा छोटा सा एक फिगर है जिसका एक्सप्लेनेशन हम लोग किसी दूसरी वीडियो में सेपरेटली भी देखेंगे, मगर यहाँ पर मैं इन शॉर्ट इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। इसमें इन्होंने क्या बताया है, malthusian glut को दिखाया है। malthusian glut इस वाले पार्ट में होगा। ये क्या कहते हैं कि दो इन्होंने अलग-अलग, एक कमोडिटी आउटपुट दिखाया है, एक आउटपुट ऑफ सर्विसेज। सर्विसेज जो है वो अनप्रोडक्टिव लेबर की कैटेगरी में आती है और प्रोडक्टिव लेबर की कैटेगरी में आपकी ये जो कमोडिटी आउटपुट है वो आती है। यहाँ से हम लोग ने ओ वन जेड को ड्रॉ किया है, देन हमारा यहाँ पर सी एक्स है, सॉरी ओ टू एक्स है यहाँ पर, ठीक। ये जो है ये आपकी एक्चुअल डिमांड जो हो रही है, इतना पार्ट, इतना पार्ट जो है ये आपकी एक्चुअल डिमांड है जो कि लोग कर रहे हैं, और ये जो आपकी है ये आपकी टोटल प्रोडक्शन हो रही है। अब इन दोनों के बीच में जो डिफरेंस है यानी के वन के, ये जो पार्ट है ये आपका क्या हो जाता है, malthusian glut होता है या फिर overproduction होता है। इसको हम लोग ने देखिए किस तरीके से सेविंग इन्वेस्टमेंट क्या इक्वल होता है, उन सब चीज़ों को हम लोग एक डिफरेंट एंड सेपरेट वीडियो में कवर करेंगे। यहाँ पर इन शॉर्ट आपको ये फिगर और इसका हैंड रिटन नोट्स में telegram चैनल पर मिल जाएगा। malthusian glut बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये टॉपिक था नहीं, यही हमने थ्योरी ऑफ overproduction को देख लिया है। malthusian glut का मतलब ये होता है कि overproduction है, है जहाँ पर मार्केट में। और अगर आपको इससे रिलेटेड कोई भी डाउट्स हो तो आप लोग मेरे telegram चैनल पर मुझसे पूछ सकते हैं या फिर कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं।